आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे भारती इतिहास से संबधित महत्पूर्ण MCQ की बारे में चैनल पर नए आए हैं लाज इस दे रिलेटेड वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों भी वीडियो को सेर जाने थें तो आप जो है पलेलिस्ट में हिस्ट्री MCQ के प्लेलिस्ट में चले जाएगे तो आपको वहां पर वीडियो मिल जाएगे आप देख लिएगा तो आज की इस वीडियो में हम 151 से ले करके 160 नमबर तक के questions के answer जाने के कोशिश करेंगे तो चलिए इन questions के answer जान लेते हैं इस वीडियो का पहला question है मतलब 151 नमबर communal award किसने प्रस्तुत किया था तो यहाँ पर आपका A option सही होगा रेमजे मैक डोनल्ड 152 नमबर पूना समझोता किनके मध्य हुआ था तो यहाँ पर आपका C option सही होगा गांधी और अम्बेडकर के बीच 153 नमबर हरीजन पत्रिका का समपादन किसने किया था तो यहाँ पर D option सही होगा महत्मा गांधी 154 नमबर कांग्रेश समाजवादी पार्टी की स्थापना कब की गई 1934 में कांग्रेश समाजवादी पार्टी की स्थापना की गई थी 155 नमबर कांग्रेश समाजवादी पार्टी के संस्थापक थे तो यहाँ पर आपका D option सही होगा नमबर कांग्रेश के पहले अध्यच कौन थे तो यहाँ पर आपका B option सही होगा लाला लाज पत्र आए भारत सरकार अध्यच के आधार पर भारत में प्रांतिय चुनाव कब शंपन हुए तो यहाँ पर आपका C option सही होगा लाज प्रांतिय चुनाव जो है शंपन हुए प्रांतिय कांग्रेशी मंत्री मंडल ने 1949 में इस्तीफा क्यों दे दिया तो यहाँ पर आपका D option सही होगा भारत को दोतिय विश्वित में सामिल करने के कारण ब्रिटिश भारत में प्रांतों में दोएध श्राशन बेवस्था लागू की गई तो यहाँ पर आपका D option सही होगा भारत सरकार अधेनियम 1935 के द्वारा तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही चैनल पर नए आया है अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया कर लेजी वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के वीडियो को शेयर जलूर करिएगा तो आज के लिए वस इतना ही धन्यवाद